नमस्कार दोस्तों, RCN job news channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज की सबसे बड़ी खबर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की है। जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा कई भर्ती परीक्षाएं आयोजित की गई हैं, जिसके परिणाम सालों से लंबित हैं। अभी तक परिणाम जारी नहीं हुआ। जून माह से परिणाम आने शुरू होंगे, लेकिन आपकी एक गलती के कारण सारी मेहनत पर पानी फिर गया। जैसा कि मेरे द्वारा पाँच घंटे पहले एक कम्युनिटी पोस्ट किया गया था, आप स्क्रीन शॉट देख रहे हैं। RCN job news channel के माध्यम से एक कम्युनिटी पोस्ट किया गया था, जिसमें रजत शर्मा का नंबर दिया गया था और आपको बताया गया था कि आप अपनी समस्या लिखिए, आज आर नाइन टीवी पर UPSSSC का मुद्दा उठाया जाएगा। लेकिन आप लोगों ने इस बात को हल्के में लिया। बस आपको सबूत चाहिए, कॉल रिकॉर्डिंग चाहिए। चपरासी की कॉल रिकॉर्डिंग सुन के आपस में बात करके जो कॉल रिकॉर्डिंग डाल दी जाती है उसमें आप बहुत प्रसन्न रहते हैं। आप लोग बताइए, आप लोगों ने कितना ट्विटर अभियान किया, धरना प्रदर्शन किया, कुछ असर हुआ? किसी बड़े न्यूज़ चैनल के माध्यम से आपका मुद्दा उठाया गया? नहीं उठाया गया। आज प्रयास किया गया, रजत शर्मा का नंबर दिया गया, जो कि आज शाम छः बजे की डिबेट में बैठे थे, लेकिन आप लोगों की गलती की वजह से मुद्दा नहीं उठ पाया। आप कम्युनिटी पोस्ट पढ़िए कि मेरे द्वारा क्या कम्युनिटी पोस्ट किया गया था, कितने घंटे पहले किया गया था, और छः बजे जब डिबेट शुरू हुआ और रजत शर्मा उसमें बैठे थे, लेकिन आप लोगों की गलती की वजह से कुछ नहीं हो पाया। आप लोगों ने अपने पैर पर जानबूझकर कुल्हाड़ी मारी है। जो परिणाम जल्द आने वाले थे अब उसमें भी विलंब होगा। आप लोग सितंबर अक्टूबर का इंतजार करें, सारे परिणाम आ जाएंगे। लेकिन मेरा प्रयास था और रजत शर्मा का प्रयास था कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा जल्द से जल्द भर्ती परीक्षा परिणाम जारी कर दिया जाए, इसीलिए रजत शर्मा आज डिबेट में बैठे थे। लेकिन आप लोगों ने सारा मेहनत बेकार कर दिया। ना समय से एग्जाम होगा, ना परिणाम आएगा। आप इंतजार करिए। आप लोग ज़्यादा होशियार बनते हैं, आप लोग कमेंट बॉक्स में भद्दे कमेंट करना जानते हैं, आप वीडियो को डिसलाइक करना जानते हैं, आप लोगों की मंत्री मुख्यमंत्री तक पहुंच रहती है, आप लोग विभाग से सारी पकड़ रखते हैं, जो जानकारी मुझे नहीं रहती आप लोग सबसे पहले बता देते हैं। श्रीमान जी ज़्यादा होशियार मत बनिए। मैं साफ शब्दों में कहता हूं, कड़ुआ होता है पर सत्य होता है। सौ प्रतिशत ऑथेंटिक जानकारी देता हूं। आज आप सभी के लिए प्रयास किया कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग का मुद्दा आर नाइन टीवी पर उठे, लेकिन आप लोगों ने सारी मेहनत पर पानी फेर दिया। आप छः बजे का डिबेट देखिए, देखिए उसमें रजत शर्मा बैठे हैं या नहीं, UPSSSC का नाम आ रहा है या नहीं। R nine news channel YouTube पर सर्च करिए, टीवी पर सर्च करिए। जब आपको कोई सही जानकारी देता है, आपकी मदद करने का प्रयास करता है, तो आप उसी की अवहेलना करने लगते हैं।
अगर मुझसे कोई गलती हुई हो, बोलने में कोई गलती हुई हो, तो मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ। आगे इसी प्रकार की जानकारी आपके लिए लाता रहूँगा। जितना मेरे अंदर क्षमता थी आपके लिए मैंने प्रयास किया। आगे आपके ऊपर निर्भर करता है आप हमारे लिए क्या सोचते हैं। धन्यवाद।